हाय व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? मैं काफ़ी दिनों से पॉलिटिकल वीडियोस एनालिसिस के आपको इंट्रोड्यूस करवाना चाहता था, तो ऐसे में आ, मैं अभी ये एक वीडियो आपके सामने लेकर के आया हूँ। यहाँ पे जो है हम आज बात करेंगे। आ, मेरी एक देखिए ऐसी एक अप्रोच रही है पॉलिटिक्स में कि मैं पॉलिटिकल एनालिसिस्ट हूँ, मैं काफ़ी कुछ देखता हूँ नेशनल, स्टेट और इंटरनेशनल लेवल के पॉलिटिक्स के अंदर। मैं हमेशा अपना जो है एक ये देखते रहता हूँ, एनालिसिस करते रहता हूँ। तो ऐसे में मुझे लगता है कि पॉलिटिक्स एक ऐसी चीज़ है जो कि हर इंसान के अंदर में काफ़ी अंदर तक इफ़ेक्ट डालती है। आप चाहे कुछ भी कीजिए, आप एडमिनिस्ट्रेशन सर्विसेज के पास किसी स्कीम का लाभ देने जाइए, उसमें भी पॉलिटिक्स होगा ही। जो गवर्नमेंट आएगी अपने हिसाब का स्कीम लेकर के आएगी और उससे पब्लिक को जो है इफेक्ट पड़ेगा ही। उसके अलावा हमारा जो म्यूनसिपल बॉडी है, हमारे जो स्कूलिंग एजुकेशन सेक्टर है, कॉलेजेस हैं, ये सारी चीज़ें, हमारा वर्क, हमारा प्रोफेशन सब पॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ है। सो पॉलिटिक्स समझने के पहले मुझे ऐसा लगता है कि हमको पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में जानना चाहिए। तो मैं ऐसे कुछ वीडियोस आपके सामने पेश करता जाऊंगा जिसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में भी हम लोग जो है चर्चा करेंगे। तो आज जो है मैं अपनी एक बहुत ही फेवरेट पार्टी के बारे में आप लोगों को बताना चाहूँगा। अगर उससे पहले आपसे मेरा एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे इस पेज को जो है आप लोग लाइक कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए, ताकि आपको जो है रेगुलरली मेरे वीडियोस मिलते रहें। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आपको जो है ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको जो है मैं आपके मेरे जो वीडियोस हैं आप तक पहुंचते रहें। मैं खुद भी मेरे एनालिसिस आपको बताऊंगा, प्लस और क्या चल रहा है पॉलिटिक्स की दुनिया में उसके भी आपको रेफरेंसेस टाइम टू टाइम देता रहूँगा। तो आइए शुरू करते हैं मेरी फेवरेट पार्टी के बारे में, जो कि है ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुसलमीन यानी AIMIM। देखिए, ये पॉलिटिकल पार्टी काफ़ी विवादित पार्टी है। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि ये मेरी फेवरेट क्यों बनी, इसके बारे में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है। एक मेरा पर्सनल व्यू है कि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्टी है। ऐसा है कि ये काफ़ी विवादित पार्टी है, सुर्खियों में बनी रहती है, लेकिन जो है इसका जो स्ट्रक्चर है, इसका जो लीडरशिप है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मुझे, जिसके वजह से मुझे इस पार्टी के प्रति एक अलग सा ही मतलब फेवर रहता है। तो काफ़ी पुरानी पार्टी है, 1927 में ये बनी थी, तब हैदराबाद में बनी थी और उस समय में निज़ाम का रूल था। तो निज़ाम के जो दरबारी हुआ करते थे वो इलेक्टेड पर्सन्स रहते थे। तो उन इलेक्शन में जो है पार्टी जो बनती थी उसमें से एक पार्टी ये भी थी।
मजलिस इत्तेहादुल मुसलमीन, तब नाम था इसका एमआईएम। बाद में जो है इसमें जो है बड़े लीडर जुड़े थे जो कि थे ये कासिम रिजवी। कासिम रिजवी को आप लोग सर्च करेंगे तो आपको उनके बारे में मिलेगा, वो आर्मी चलाते थे। निज़ाम के पास तीन टाइप की आर्मी हुआ करती थी। हैदराबाद निज़ाम जो है पहले ब्रिटिश आर्मी को अपने साथ में रखते थे, उनका एक एग्रीमेंट था। दूसरी चीज़ थी वो मतलब अपने स्टेट में जितने भी लोग हैं उन लोगों को भर्ती करके एक आर्मी मेंटेन करते थे। तीसरी एक आर्मी होती थी रज़ाकार आर्मी, जिसमें सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम लोग रहते थे। तो उनका लीडर था कासिम रिजवी, और वो लोग चाहते थे कि इंडिया से हम सेपरेट रहे, हैदराबाद स्टेट एक अलग से बने, ज़रूरत पड़े तो उसका नाम साउथ पाकिस्तान हो और उसके अंदर जो गवर्नमेंट हो, राजा के जितने भी दरबारी हो, सब एमआईएम पार्टी के हो। तो जब हैदराबाद इंडिया में मिला तब उसके टाइम पे जो है एमआईएम पार्टी चूंकि रज़ाकार आर्मी के अंडर में काम करती थी तो उस पार्टी को जो है निरस्त कर दिया गया। बाद में 1958 में जो है इसको फिर से जो है इलेक्शन कमीशन में जो है रजिस्टर किया गया। इसके जो है नॉर्म्स, इसके जो टर्म्स एंड कंडीशंस की पूरी जो प्रॉस्पेक्टस होती है वो चेंज की गई और इसके कर्ता धर्ता थे अब्दुल वाहिद ओवैसी। इनको पार्टी में कायदे मिल्लत कहा जाता है। कायदे मिल्लत मतलब टॉप जो इस पार्टी का मतलब जो हर कुछ है, मतलब जैसे कांग्रेस पार्टी कहती है हमारा सब कुछ गांधी है, वैसे ही AIMIM पार्टी के जो है कायदे मिल्लत वो अब्दुल वाहिद ओवैसी रहे हैं। ये एक वकील थे। वैसे तो रज़ाकार आर्मी का जो चीफ थे ये कासिम रिजवी, वो भी वकील थे, लेकिन थोड़े मतलब रेडिकलाइज वे में काम करते थे। वाहिद ओवैसी ने जो है इसको काफ़ी अलग करके एमआईएम को फिर से बनाया और आगे जो है इसकी जो मतलब लीडरशिप रही वो उनके बेटों के हाथ में चले गई। अब्दुल वाहिद ओवैसी से जो है ये उनके बेटे सलाहुद्दीन ओवैसी को मिली और सलाहुद्दीन ओवैसी से आज असदुद्दीन ओवैसी के पास में है और जो इसका छोटा वाला स्ट्रक्चर है वो असदुद्दीन के भाई अकबरुद्दीन ओवैसी देखते हैं। तो फटाफट से आपको बता दूं ये पार्टी काम कैसे करती है। ये काम करती है देखिए फिलैंथ्रोपी के ऊपर। फिलैंथ्रोपी मतलब दान वगैरह देना, लोगों का हेल्प करना, ये हर पॉलिटिकल पार्टी का बेसिक एजेंडा होता है। उसी तरह से इसका भी एक बेसिक एजेंडा यही था कि हमको लोगों की मदद करनी है और कैसे डेमोक्रेटिक तरीके से इत्तेहाद करके जो है, इत्तेहाद एक उर्दू वर्ड है जिसका मतलब होता है इलेक्शन डेमोक्रेटिकली जो है हम लोगों को जो है लोगों की सेवा करनी है। तो इसका बड़ा आ, ऐसा ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि इंडिया में मुझे काफ़ी रेयर टाइप का स्ट्रक्चर दिखा। That's why ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फेवरेट पार्टी बन के रह गई मेरी। इनका एक हेडक्वार्टर है हैदराबाद में, उस हेडक्वार्टर के ऑफिस का नाम है दारुस्सलाम।
AIMIM का छोटा से छोटा भी अगर कोई कार्यकर्ता दारुस्सलाम में पहुंचता है, वो चाहे बिहार का हो, चाहे यूपी का हो, चाहे हैदराबाद सिटी का क्यों ना हो, उसको जब भी कोई प्रॉब्लम आती है वो दारुस्सलाम में पहुंच जाता है, वहाँ पे वो अपनी शिकायत दर्ज कराता है और उस शिकायत को जो है पार्टी कैसे तो भी मैनेज करती है। मतलब गवर्नमेंट की हेल्प के भरोसे नहीं बैठ के रहते, इनके पास काफ़ी फंडिंग आती है। दारुस्सलाम के पास में काफ़ी संपत्ति है, वो वक्फ बोर्ड से अपना हेल्प मांगते हैं। बड़े बड़े जो इंडस्ट्रियलिस्ट बिजनेस पर्सन हैं, इनके पार्टी के सपोर्टर्स, उनसे ये लोग फंड जमा करते हैं। कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी स्कीम के तहत भी ये लोग जो है काफ़ी सारे काम करते हैं। इनके हॉस्पिटल्स है, इनके कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं, मदरसा चलाते हैं। तो हैदराबाद शहर में ये लोग काफ़ी पैसे जमा करते हैं और ये पैसे कहाँ एक एनजीओ की तरह जमा करके ये जो है अपने कार्यकर्ताओं के पीछे खर्चा करते हैं। इनके जो वर्कमैन फोर्स है इसके पीछे खर्चा करते हैं। That's why इनके जो डेडिकेटेड कार्यकर्ता हैं वो किसी दूसरी पार्टी में नहीं जाते हो, चाहे किसी भी धर्म के हो। बेसिकली चूँकि नाम इसका इत्तेहादुल मुसलमीन है तो ये बेसिकली मुस्लिम्स के एक रहनुमा बन के सामने आते हैं और मुस्लिम डोमिनेटेड एरियाज़ में ही ये जीतने की कोशिश करते हैं। और कैसे इनके जीत का स्ट्रक्चर है, इनका पॉलिटिक्स का स्टाइल कैसा है, पहले ये हेल्प तो सबकी करेंगे लेकिन चूज़ वन बाय वन करेंगे कि कैसे आगे बढ़ना है। अगर आप लोग पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट रखते हैं, पॉलिटिक्स करते हैं, आप लोग अगर किसी भी पार्टी में एक लीडरशिप में काम करना चाहते हैं, इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, छोटा या बड़ा जो भी हो, ये जो स्ट्रक्चर है काफ़ी यूनिक लगा मुझे और आप इसको यूज़ करके अपना अच्छा खासा नाम भी कमा सकते हैं अपने फील्ड में। तो स्ट्रक्चर ऐसा है कि आप सबकी हेल्प तो करो, लेकिन जीतने की शुरुआत ऐसे मत करो कि मैं डायरेक्ट एमपी बन जाऊंगा, मैं डायरेक्ट एमएलए बन जाऊंगा। इन लोगों का जो स्ट्रक्चर है ना, पहले ये अपना म्युनिसिपल बॉडीज़ में ये जो है अपना इलेक्शन लड़ते हैं, छोटे छोटे वार्ड्स में ये जो है काम करते हैं। दारुस्सलाम से जो है छोटे वार्ड्स को जोड़ते हैं, छोटे छोटे वार्ड्स के लोगों को दारुस्सलाम में लेके आके उनका हेल्प करवाते हैं। बाद में उन्हों उन्हीं लोगों में से जो स्ट्रांग लीडर है उनसे इलेक्शन लड़वा के जो है वो वार्ड जीतने की कोशिश करते हैं। देखते ही देखते हैदराबाद सिटी के कई सारे वार्ड्स में जो है इन्होंने अपना दबदबा बनाया था और आज भी इनका दबदबा मौजूद है। हैदराबाद ओल्ड सिटी के परिधि में तो इनके अलावा और कोई वार्ड मेंबर जीत ही नहीं सकता, चाहे कितनी भी एडवांस टेक्नोलॉजी आप यूज़ कर लो, हैदराबाद ओल्ड सिटी के वार्ड्स में इनको हराना नामुमकिन है। इवन कि कई बार ऐसा होता है, वो चाहे कांग्रेस की गवर्नमेंट थी या अभी जो टीआरएस की गवर्नमेंट है, ये लोग जो हैं मेयर अपना रखते हैं या कम से कम डिप्टी मेयर अपना रखते हैं हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के अंदर में, ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में।
तो जो भी हो, इनका स्ट्रक्चर बड़ा ही ये ज़बरदस्त है। ये वार्ड मेंबर्स ही बाद में फंड जमा करके लाते हैं। जब इनको लगता है कि फलाने पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर हमने इतने सारे वार्ड जीत लिए हैं, अब टाइम है शहर जीतने के बाद हम असेंबली जीतेंगे, असेंबली में कोशिश करते हैं, कुछ शहरों पे कब्जा कर लेंगे, फिर उसके बाद असेंबली में इन लोग कब्जा करने की कोशिश करेंगे। तो हैदराबाद ओल्ड सिटी के अंदर जितने भी म्यूनसिपल के बाद में जो असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज आती है, सात आठ के करीब, ये कभी नहीं हारते, हमेशा ये सात आठ इनके फिक्स रहते हैं, ये कभी नहीं हारेंगे उसमें। और कहीं दूसरे जगह भी जीते तो जीते, हारे तो हारे वाली इनकी जो है चलती है। और जब इनको लगता है कि एक पर्टिकुलर एरिया में हमने दो चार असेंबलियां जीत ली हैं, तब जाके ये एमपी अपना वहाँ पे उतारने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे करके इनका जो है स्ट्रक्चर बनता है। ये लोग जो हैं काफ़ी प्लान्ड तरीके से आगे बढ़ते हैं। और हैदराबाद के बाद में इन लोगों ने देखा कि जो मुस्लिम डोमिनेंट एरियाज़ है, जो पुराना हैदराबाद स्टेट हुआ करता था निज़ाम के टाइम पे, उसमें मराठवाड़ा एरिया आता था जो कि आज महाराष्ट्र के अंदर में है। और मराठवाड़ा एरिया में जो है आपको सोलापुर मिल जाएगा, औरंगाबाद, उस्मानाबाद, ये सारी जगह मिल जाएंगी। तो यहाँ पे भी वो फाइट करते हैं और कई जगहों से इनको जो है एमएलए, कई सारे कॉरपोरेशंस, काउंसिलर्स इनके जीत के आए हैं मराठवाड़े एरिया में, तो ये वहाँ से भी जीतते हैं। प्लस जो हैदराबाद और मराठवाड़ा के जो मुस्लिम्स हैं जो बॉम्बे में व्यापार करते हैं, वहाँ पे भी ये लोग जीत के आते हैं। इनके वहाँ पे एमएलएज भी हैं और कॉरपोरेटर्स भी हैं और काउंसिलर्स भी हैं। तो ऐसे ऑर्गेनिक ग्रोथ करते हैं ये। ऐसे नहीं आम आदमी पार्टी की तरह कि हम सीधे जाके मोदी के खिलाफ ही लड़ जाएंगे बनारस में पहले इलेक्शन में, एमपी भी लड़ेंगे, एमएलए भी लड़ेंगे, काउंसिलर भी लड़ेंगे, कॉरपोरेशन भी लड़ेंगे, सारे सारे जितने भी लड़ेंगे लड़ जाएंगे। तो ये ऐसे नहीं करते, ये जो है प्रैक्टिकल अप्रोच रखते हैं कि हम पहले वार्ड्स जीतेंगे, शहर जीतने के बाद में जो है हम एमएलए वाला जगह जीतेंगे, असेंबली असेंबली में अपने लोगों को पहुंचाने के बाद जब काफ़ी अच्छी खासी तादाद हो जाएगी तब हम पार्लियामेंट में कन जो है कंपटीशन करेंगे। तो ऐसे जो है ये इनका स्ट्रक्चर है। अब बात करें इनके पॉलिटिकल स्टाइल की, जो ये देखिए पॉलिटिक्स में सबसे इम्पॉर्टेंट होता है आपका स्पीच। स्पीच डिलीवरी ही सब कुछ होती है पॉलिटिक्स में। अगर आपने अच्छी स्पीच दे दी तो आप आराम से कुछ वोट्स कैप्चर कर ही पाएंगे। तो ये हमेशा जो है हम मुस्लिम्स को कोई नहीं पूछता, वो गरीब हो गए हैं, हम लोगों को एक अच्छी सोसाइटी चाहिए, हम लोगों को भी एक अच्छा वातावरण चाहिए, हम सेफ रहना चाहते हैं, माइनॉरिटी है, ऐसे जो है मुस्लिमों के रहनुमा बनने की इन लोगों की बड़ी ख्वाहिश रहती है। ये चाहते हैं कि मुस्लिम्स के वोट कहीं और ना जाए, फिर सिर्फ इन्हीं के पास रहे। ये मुस्लिम्स को ये भरोसा दिलाना चाहते हैं कि हमारे अलावा तुमको कोई भी पार्टी साथ नहीं देगी, सब धोखेबाज है। तो ये ऐसे करके जो है अपना एक माइंडसेट बनाते हैं, लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। अच्छा, एक मुस्लिम बंदा जो है उसके बारे में आप सोचिए कि साल में बारह महीने हो गए, बारह महीने में एक महीना ऐसा आएगा कि वो रमज़ान के महीने में रोज़े रखेगा, पाँच टाइम नमाज के लिए जाएगा और मतलब उपवास रखेगा, अपना रोज़ा रखेगा, इफ्तार करेगा, मगरिब की नमाज़ पढ़ेगा, या फिर शुक्रवार या जुम्मा जिसे कहते हैं उस दिन भी वो पाँचों टाइम नमाज़ पढ़े, वो काफ़ी बिजी होता है। तो आमतौर पे हम देखते हैं पॉलिटिकल पार्टियों की रैलीज जो है वो दिन के टाइम पे होती है। आप कोई भी आप देख लीजिए, अभी वीडियो आपको मिल जाएगा पॉलिटिकल, जब मास पब्लिक गैदरिंग होती है, रामलीला मैदान में हो गया, दिल्ली में, या फिर शिवाजी स्टेडियम में हो गया, मैदान में हो गया आपके बॉम्बे में, तो जब भी मास पॉलिटिकल रैली होती है दिन के टाइम पे होती है। लेकिन चूँकि दिन में मुस्लिम्स बिजी रहते हैं, इसीलिए सलाहुद्दीन ओवैसी जो हैं, अब असदुद्दीन ओवैसी के पिताजी वालिद साहब, उन्होंने एक नया मतलब एक यूनिक टाइप का एक आइडिया क्रिएट किया कि रात में रखते हैं हम लोग प्रोग्राम, मगरिब की नमाज के बाद रात को जो है आराम से सब खा पी के जब सो जाएंगे, तो फ्री हो जाएंगे, तब उस टाइम पे हम लोग जो है पब्लिक प्रोग्राम रखेंगे और ऐसी ऐसी इश्यूज उठाएंगे, लोकल इश्यूज उठाएंगे, क्योंकि काउंसलर लोगों के साथ में इनकी डील हो गई है, कॉरपोरेटर्स इनके पास है, शहर के बारे में इनको जानकारी है, तो काफ़ी छोटी छोटी बारीकियों वाली यहाँ पे स्पीचेस वो देंगे। इसके अलावा एक और चीज़, आप बीजेपी को देखिए, जहाँ पे जो है एक प्रोग्राम मोदी कर रहे हैं, कहीं दूसरी जगह गडकरी प्रोग्राम कर रहे हैं, कहीं तीसरी जगह नड्डा प्रोग्राम कर रहे हैं, अलग अलग लीडरशिप अलग अलग जगह जाके प्रोग्राम कर रहे हैं। लेकिन जब भी पब्लिक प्रोग्राम बड़ी वाली होगी, सिर्फ और सिर्फ उस पार्टी का हेड यानी ओवैसी जो है वही स्पीच देगा। उसके अलावा भी उस एरिया के कुछ लोग होंगे, लेकिन मेन स्पीच तो ओवैसी खुद अकेले देगा। उसके लिए चाहे धीरे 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 हर जगह खुद जाना पड़े, बट ओवैसी को जाना है। ये बात सलाहुद्दीन ओवैसी ने ही तय करके दी थी कि चाहे कुछ भी हो जाए, पार्टी का जो हेड है वो हमेशा खुद जाके स्पीच देगा और रात को ही पब्लिक प्रोग्राम होगी। तो ऐसे में ये काफ़ी इंटरेस्टिंग मुझे ये लगा कि मतलब ऐसा यूनिक आइडिया इंडियन पॉलिटिक्स में इन लोगों ने जो है ईजाद करके लाया, जिसकी वजह से पब्लिक इनके पास आती है, भीड़ में आती है, काफ़ी कुछ इनके जो है सपोर्टर्स बनते हैं। इनकी बातें ऐसी है जिससे कि इनको जो है कभी विवादों में फंस जाते हैं, कभी जो है कोशिश करते हैं कि जो है मुस्लिम वोट्स अपनी तरफ लाया जाए। तो ये सारी चीज़ें इस पार्टी में काफ़ी काम कर रही हैं। वैसे देखा जाए तो पब्लिक में सुनाई देता है कि बीजेपी के एंटी में जो है एमआईएम है, क्योंकि देखिए बेसिकली जब एमआईएम तेलंगाना जो पहले आंध्र प्रदेश था उसमें जब थी, पहले ये जो है कॉरपोरेशन जीतते थे, पत्थरगट्टी नाम की एक सीट है कॉरपोरेशन जो कि हैदराबाद म्यूनसिपलिटी में आती है, उसमें ये पहली जीत दर्ज करके आए थे अब्दुल वाहिद ओवैसी के टाइम पे। उसके बाद धीरे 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 ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपैलिटी में ये बढ़ते गए, इन्होंने एमएलएस बनाए और जो है कांग्रेस पार्टी के साथ में रहते थे। तब कांग्रेस का रूल चलता था आंध्र प्रदेश में, तो ये उनके साथ में रहते थे हमेशा से।
तो ये जो है हमेशा गवर्नमेंट के साथ में रहा करते थे तो स्लोली आराम से वो जो है काम किया करते। लेकिन जब से बीजेपी की गवर्नमेंट आई है तब से इनको साथ देना नहीं है इनके साथ, मतलब दोनों का एजेंडा बिल्कुल ऑपोजिट है, बाइपोलर है दोनों, एक नॉर्थ है तो एक साउथ है। तो ऐसे में जो है बीजेपी के जीतने के बाद से ये जो है विवादों में आना शुरू हुए हैं। पहले इन लोग कंफर्ट जोन में थे, अभी इन लोग डिस्कम्फर्ट जोन में हैं, इसीलिए जो है ये चल रहा है। तो I hope आप लोगों को दारुस्सलाम के बारे में समझ में आया होगा, आपको इस पार्टी की लीडरशिप, इनके स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स के बारे में समझ में आया होगा, इनके जो ऑपोजिशंस है, ऐसा हमें लगता है कि बीजेपी है, एक्चुअल में बीजेपी के साथ इनका कोई टक्कर नहीं है, इनका एक्चुअल दुश्मन दो पार्टीज़ हैं। और देखिए बिहार में, यूपी में कहीं भी लड़ेंगे, जीते तो जीते, हारे तो हारे, लेकिन इनका मेन मकसद है हैदराबाद म्यूनसिपालिटी में कभी भी नहीं हारना, हमेशा उसको रिटेन करके रखो, क्योंकि वहीं से एक्चुअल पैसा आता है, वहीं से सारे काम चलते हैं। दारुस्सलाम खड़ा है तो सिर्फ और सिर्फ हैदराबाद म्यूनसिपालिटी के कारण खड़ा है। अगर एमआईएम का हैदराबाद म्यूनसिपालिटी डाउन हो गया तो दारुस्सलाम बंद हो जाएगा, एमआईएम ख़त्म हो जाएगी एक दिन। तो वो हमेशा कोशिश करते हैं किसी भी हालत में हैदराबाद म्यूनसिपलिटी नहीं हारना है, और हैदराबाद म्यूनसिपलिटी में इनको बीजेपी कभी टक्कर नहीं देती। इनका मेन टक्कर देने वाला है दो ही दो पार्टी, एक है कांग्रेस पार्टी जो कि कुछ मुस्लिम्स को अपनी तरफ खींच के लाने की कोशिश करती है, और एक है एंटी इनकम्बेंसी के कारण एक पार्टी बनी है। मतलब काफ़ी सालों से एमआईएम का रूल देखते देखते, एंटी इनकम्बेंसी मतलब क्या, आप जितने दिन रूल करोगे उतने दिन कुछ ना कुछ गलतियां करते जाओगे, आपसे लोग ज़्यादा से ज़्यादा नाराज़ होते रहेंगे। पहले टर्म में आपने दस लोगों को नाराज़ किया, दूसरे टर्म में फिर आपने दस लोगों को नाराज़ किया, वो दोनों दस दस मतलब बीस लोग आपके खिलाफ हो गए, धीरे धीरे जो है काफ़ी लोग आपके खिलाफ हो जाएंगे। तो ऐसे में जो है कुछ लोग जो है खिलाफ हो गए और उन्होंने एक मजलिस बचाओ तहरीक नाम की एक पार्टी बनाई। अमानतुल्लाह खान नाम के एक व्यक्ति हैं जो कि उसको चलाते हैं। उन्होंने जो है काफ़ी दम करके रखा है एमआईएम को आज की तारीख में। कांग्रेस और मजलिस बचाओ तहरीक, ये दो पार्टीज एमआईएम की धुर विरोधी पार्टियां हैं, तो ये हमेशा से वोट काटने की कोशिश करती हैं एमआईएम की। और एमआईएम के ऊपर काफ़ी तल्ख और गर्मा गर्म टिप्पणियां करते हैं ये। कब? म्युनिसिपल इलेक्शन के टाइम। जब भी आपको ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के इलेक्शन मिलेंगे, जीएचएमसी के इलेक्शंस के आप रिकॉर्ड्स देखिए, वीडियोस देखिए, स्पीचेस देखिए, आपको क्लियर हो जाएगा कि सबसे ज़्यादा एग्रेसिव एमआईएम सिर्फ उसी इलेक्शन में होती है। अगर से हैदराबाद की पार्लियामेंट्री सीट भी एमआईएम हार जाए, असदुद्दीन ओवैसी हार जाए, तो भी इनको कोई गम नहीं, लेकिन हैदराबाद म्यूनसिपालिटी की सीटें कहीं नहीं जानी चाहिए। तो काफ़ी शॉर्ट में मैंने आपको एमआईएम के बारे में बताया। अगले वीडियो में आपको मैं किसी और पॉलिटिकल पार्टी के बारे में बताऊंगा। आप अगर ये वीडियो जो है फेसबुक पे देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो कर लीजिए हमारे इस पेज को। मैं आपको जो है रेगुलरली मेरे पॉलिटिकल एनालिसिस और पॉलिटिकल हिस्ट्रीज इवेंट्स के बारे में आपको अच्छे से बताऊंगा और कुछ रेफरेंसेस भी दूसरे चैनल्स के अगर रहेंगे वीडियोस के तो वो भी आपको मैं प्रोवाइड करा। एक ही छत के अंदर, एक ही चैनल के अंदर आपको काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। और अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये वीडियो शेयर कीजिए उन लोगों तक जिनको कुछ पॉलिटिकल इंटरेस्ट होता है, जो बैठ के जो है पॉलिटिकल न्यूज़ देखते हैं, पॉलिटिक्स के बारे में उनको जानकारी लेने की काफ़ी इच्छा होती है। ऐसे लोगों के भी ये वीडियो काम आता आएगा जो कि पॉलिटिक्स के अंदर काम कर रहे हैं। आप अगर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, ग्राम पंचायत में हो, वार्ड काउंसिल में हो, एमएलए हो, जो भी हो, तो ये वीडियोस जो हैं आपको काफ़ी एडवाइस देंगी पॉलिटिकल आपके जो स्ट्रैटेजी है उसको प्लान करने के लिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं व्यूवर्स अगले वीडियो में। Thanks for watching.